हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT की बाजार पर। vodafone idea के fpo का कल आखिरी दिन है, मंडे का दिन रहता हुआ देखने को मिलेगा और उसके बाद ट्यूसडे से jnk ipo भी ओपन होने जा रहा है। तो इस वीडियो में हम सब पर बात करेंगे, क्या आपको अप्लाई करना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए, final decision क्या होना चाहिए और क्या ग्रे मार्केट पे रिकवरी है, इस रिकवरी को देख के अप्लाई करें या नहीं, सब पर सारे सिनेरियोज पर बात करेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, अपने एडवाइज़र की सलाह ज़रूर लीजिए पहले अप्लाई अवॉइड करने से। शुरुआत करेगा आईपीओ fpo की डिटेल्स के साथ। तो कुल मिलाकर 18,000 करोड़ का ये fpo है, जो कि डेफिनेटली अब तक का सबसे बड़ा सबसे विशाल fpo रहता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि 100% फ्रेश इशू वाला दोस्तों ये fpo है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 22 तारीख को कल के दिन यानी fpo क्लोज हो जाएगा और यहाँ पर ग्यारह रुपये के आपको बारह सौ अट्ठानवे शेयर्स, 1298 शेयर्स मिलते हुए देखने को मिलेंगे। अपर प्राइस बैंड ही सिलेक्ट करिएगा अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो। रही बात दोस्तों यहाँ पर आईपीओ के अलॉटमेंट की, तो अलॉटमेंट अगर आप देखेंगे तो वो सिमिलर बेसिस पर रहता हुआ देखने को मिलेगा दोस्तों, जैसे बाकी आईपीओज में रहता है सेम बेसिस पर यहाँ पर अलॉटमेंट रहता हुआ देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर अगर सब्सक्रिप्शन की अब तक बात करेंगे तो मात्र 54% का टोटल सब्सक्रिप्शन यहाँ पर इस fpo में रहता हुआ देखने को मिला है। तो डेफिनेटली दोस्तों इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये बात तो क्लियर है यहाँ पर दोस्तों कि रिटेल में जो भी अप्लाई करेगा उसको 100% अलॉटमेंट इस fpo में मिलने वाला है। अगर यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों अब तक के, अ, आंकड़े जो आए हैं यहाँ पर, तो 7 मेंबर्स ने यहाँ पर सब्सक्राइब की सलाह दी है, 2 ब्रोकर्स ने यहाँ पर सब्सक्राइब की सलाह दी है, बाकी मिली-जुली सलाह ओवरऑल इस fpo की रहती हुई देखने को मिल रही है। यहाँ पर अब ग्रे मार्केट की बात करें तो कल 40 पैसे तक ग्रे मार्केट गिर गई थी, आज रिकवरी है ग्रे मार्केट में 60 पैसे पर दोस्तों करंट ग्रे मार्केट है चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पर। सेकंड वेबसाइट है चाणक्य की, सुबह यहाँ पर 70 पैसे तक ग्रे मार्केट पहुंची थी, लेकिन अभी करंटली यहाँ पर भी 60 पैसे की ग्रे मार्केट है। थर्ड वेबसाइट है अपने पास दोस्तों आईपीओ सेंट्रल की, यहाँ पर 1 रुपए का ग्रे मार्केट है। तो तीनों वेबसाइट्स पे ठीक ठाक ग्रे मार्केट प्रीमियम रहता हुआ देखने को मिल रहा है, बट अभी भी यहाँ पर दोस्तों एक खतरा है। डेफिनेटली ग्रे मार्केट जिस हिसाब से क्रैश हुई है, क्या दोस्तों आईपीओ के सब्सक्रिप्शन के अगले दिन यहाँ पर ग्रे मार्केट क्रैश होती हुई देखने को मिल सकती है? नेवर नोज। तो अब मंडे का जो सेशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस fpo के लिए, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो फ्राइडे के दिन स्टॉक ने दिन के लोअर साइड पर क्लोजिंग दी थी। तो अगर मंडे को स्टॉक गिर जाता है, अगर मान लीजिए स्टॉक 1 रुपये या फिर दोस्तों 50 पैसे के आसपास की गिरावट करता है, तो नीचे में दोस्तों अपने को और गिरावट होती हुई देखने को मिल सकती है। तो इस बात का ज़रूर अपने को ध्यान रखना है दोस्तों। बाकी ओवरऑल जो रिस्की ट्रेडर है, रिस्की निवेशक है, वो डेफिनेटली अप्लाई करके चले, क्योंकि छोटी लिस्टिंग जैसे भारती हेक्साकॉम में हुई थी वैसा क्या इसमें होता हुआ देखने को मिल सकता है, इस पर बात करेंगे दोस्तों।
तो दोस्तों, जो लोग इसको भारतीय हेक्साकॉम से कंपेयर कर रहे हैं डेफिनेटली यहाँ पर दोस्तों कंपनी की सिचुएशन जो है थोड़ी अलग है। ये जो पैसा कंपनी रेस कर रही है vodafone idea वो कंपनी अपने रिवाइवल के लिए डालती हुई देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर डेफिनेटली सिचुएशन थोड़ी अलग है। बाकी लॉन्ग टर्म के निवेशक दोस्तों एक बेट ले सकते हैं, क्योंकि थर्ड लार्जेस्ट टेलीकॉम जायंट है दोस्तों vodafone idea उस हिसाब से लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अगर आप देखेंगे तो रिटर्न्स मिल भी सकते हैं और नहीं भी मिल सकते हैं। यहाँ पर बेट जो है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। तो होप सो आपको समझ आया होगा। बाकी अब अगर जे एन के I P O की बात करें तो दोस्तों जे एन के जो कंपनी है वो हीटर्स, रिफॉर्मर्स, क्रैकिंग फर्नेसेस दोस्तों बनाती हुई देखने को मिलती है, डिज़ाइन करती हुई देखने को मिलती है। एंड यहाँ पर कंपनी का बेसिकली तीन स्टेजेस में काम करा जाता है, मैन्युफैक्चर, डिज़ाइन एंड सप्लाई। जहाँ पर कंपनी के अगर अपन प्रोजेक्ट्स की बात करेंगे तो वो आसाम हो गया, बिहार, कर्नाटका, केरला, महाराष्ट्र, इन सभी जगहों पर दोस्तों बेसिकली कंपनी का कामकाज है। और अभी अगर आप ग्रे मार्केट की बात करेंगे तो शुरुआत नहीं हुई है ग्रे मार्केट में, लेकिन जो चाणक्य की वेबसाइट है वहाँ पर एक बताया जा रहा है कि अच्छे वैल्यूएशंस पर कंपनी अपना आईपीओ लाई है। आफ्टर VI लिस्टिंग डेफिनेटली यहाँ पर ग्रे मार्केट में अच्छे प्रीमियम्स अपने को देखने को मिल सकते हैं। बाकी अगर अपन प्राइस बैंड वगैरह की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर चार सौ पंद्रह रुपये के आपको छत्तीस शेयर मिलने वाले हैं। और बता दूं थर्टी फाइव परसेंट हिस्सा रिटेलर्स के लिए रिजर्व्ड है, तो रिटेलर्स डेफिनेटली यहाँ पर अलॉटमेंट पाते हुए देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ पर कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें तो बढ़िया फाइनेंशियल्स है। 138 करोड़ से बढ़कर 411 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 17 करोड़ से बढ़कर 46 करोड़ पर रहता हुआ देखने को मिला है। और बोरोइंग कंपनी की डेफिनेटली बढ़ी है, बट आई थिंक सो जो fpo का, आई, आईपीओ का अमाउंट है लगभग 650 करोड़, उसमें डेफिनेटली जो बोरोइंग्स है वो बिल्कुल राइट ऑफ या फिर अपन का बिल्कुल खत्म होती हुई देखने को मिल जाएगी अपने को। रही बात यहाँ पर दोस्तों, अब तक अगर कंपनी की आरओई की बात करें तो बेसिकली कंपनी की जो आरओई है वो 32% की है, थर्टी, थर्टी टू परसेंट की एंड आरओसी लगभग 35% की है। तो अच्छे दोस्तों कंपनी के सारे नंबर है, पीई वगैरह आप देखेंगे तो ठीक ठाक वैल्यूएशन पर अपनी आईपीओ लाई है। बस अब वेटिंग है इसकी ग्रे मार्केट की। अगर ग्रे मार्केट शुरू होगी तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर अपडेशन मिलेगा। तो होप्स तो आपको वीडियो समझ आया होगा। बाकी कोई भी डिसीजन लीजिएगा तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लीजिएगा। Thank you watching this video.